हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मॉर्निंग वाली क्लासेस में। दोस्तों आज फिर हम सेशन को कंटिन्यू करने जा रहे हैं। लास्ट सेशन में हमारा ये आज का ये जो टॉपिक चल रहा था वो बीच में एक्चुअली छूट चुका था क्योंकि काफ़ी लंबा टॉपिक था। भारतीय शिक्षा प्रणाली Indian education system पर हमारा डिस्कस चल रहा था, जिसमें लास्ट में हमने प्राचीन और मध्यकालीन तक का पार्ट इसका कवर कर लिया था। और आज के सेशन में हम कंप्लीटली आधुनिक शिक्षा प्रणाली पर बात करेंगे कि आधुनिक शिक्षा प्रणाली के अर्थात ये कि आधुनिक समय में भारतीय शिक्षा प्रणाली का विकास किस प्रकार से हुआ था, ठीक है ना। तो अगर दोस्तों इससे पहले वाला पार्ट आपने नहीं देखा है तो मैं फिर से आप लोगों से वही रिक्वेस्ट करूंगा कि इससे पहले वाला पार्ट आप एक बार जरूर देख ले, जिससे कि आपको ये पूरी शिक्षा प्रणाली पर जो सेशन हमारा हुआ है, जो क्लास हुई है, वो पूरी कंप्लीट समझ आ जाए, है ना। सेकंड टॉपिक, अभी सेकंड यूनिट हमारी चल रही है जिसमें थर्ड टॉपिक पर हम डिस्कस कर रहे थे शिक्षा प्रणाली पर। कल लास्ट सेशन होगा हमारा मॉर्निंग में ही सात बजे ही होगा, जिसमें हम शौर्य की नैतिक परंपरा पर चर्चा करेंगे, भारतीय शौर्य की नैतिक परंपरा पर, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हमारी सेकंड यूनिट भी कंप्लीट हो जाएगी और जल्दी। तो कुल मिलाकर कहने का अर्थ ये है कि जितना जल्दी पॉसिबल हो पाएगा ना उतनी जल्दी हम इस वाले सीरीज को कंप्लीट कर लेंगे, आइडिया ऑफ भारत को कंप्लीट कर लेंगे। दोस्तों मैं प्रारंभ में ही बता दूं, एक नौ बजे मॉर्निंग में ही नौ बजे मैंने और एक प्रयास किया है, छोटा सा प्रयास, एक क्लास और देने का आप लोगों को, जिसमें हम फाउंडेशन की क्लासेस लेंगे, है ना। फाउंडेशन की क्लासेस लेंगे मॉर्निंग में नौ बजे। आप लोग बताइएगा, अगर आप चाहें तो मैं इसको और भी जल्दी कर सकता हूं, लगभग आठ बजे का भी कर सकता हूं, आठ या नौ। तो अगर नौ का टाइम सटीक होगा तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइएगा, फर्स्ट ईयर का ही। तो फर्स्ट ईयर में फाउंडेशन को स्टार्ट कर रहे हैं मॉर्निंग में नौ बजे से, जिसमें अभी हम शुरुआत कर रहे हैं हिंदी से, हिंदी के बाद इंग्लिश और उसके बाद में योग और जो भी आपका जो सब्जेक्ट है, तो चारों सब्जेक्ट पर हम उसमें पहले स्टोरी को समझेंगे। स्टोरी समझने के बाद में उसके जो महत्वपूर्ण एमसीक्यू फॉर्मेट वाले क्वेश्चन आंसर होंगे उनको लगाएंगे। क्लियर है? तो आइए शुरू करते हैं अपना आज का सेशन। आज के सेशन में थोड़ा सा और रिपीट कर दूं आप लोगों को, प्राचीन शिक्षा प्रणाली पर हमारी चर्चा हो चुकी थी कल वाले सेशन में, और कल हम जो है मध्यकालीन शिक्षा प्रणाली पर भी बात कर चुके थे। आज जो हमें बात करनी है वो करनी है आधुनिक शिक्षा प्रणाली की। दोस्तों एक थोड़ा सा थोड़ा बड़ा कंटेंट है आधुनिक शिक्षा प्रणाली का, और चूंकि आप लोगों को जानना भी चाहिए कि आधुनिक समय में या कहें कि प्राचीन समय से ही हमारी शिक्षा प्रणाली का किस तरह से विकास हुआ है। यार आप स्टूडेंट हैं, है ना, और अगर आप लोगों को ही पता नहीं होगा इसके बारे में कि हमारी शिक्षा का विकास किस किस इस तरफ से होकर के गुजरा है, कैसे कैसे विकास हुआ है, है ना, किन किन समस्याओं का सामना किया है, तो ये सारी बातें अगर आपको पता नहीं होगी तो फिर बताइएगा मुझे, स्टूडेंट होकर के नहीं होगी तो फिर किसको पता होगी, है ना। शिक्षा विद्या अर्थात विद्यार्थी, विद्या विद्यार्थी, चलो वो छोड़िए, कभी फिर बाद में आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन आज का सेशन में जो हमें चर्चा करनी है आधुनिक आधुनिक काल की शिक्षा प्रणाली पर हमें आज चर्चा करनी है। कैसे कर, क्या क्या इसमें दोस्तों हमारी चर्चा होगी, जरा एक फोकस पर डाल लीजिएगा। आधुनिक शिक्षा प्रणाली की जब हम बात करते हैं तो इसको अध्ययन के दृष्टिकोण से हम दो भागों में बांटते हैं। दो भाग कौन कौन से होंगे? आधुनिक काल कब से माना जाता है? जब ब्रिटिश या ईस्ट इंडिया कंपनी की भारत में स्थापना होती है तब से लेकर के और वर्तमान तक का आधुनिक काल माना जाता है, है ना। तो इसमें इसमें शिक्षा व्यवस्था की हम बात कर रहे हैं, शिक्षा प्रणाली के उदय की बात कर रहे हैं या विकास की बात कर रहे हैं, तो इसमें हमें इसको दो, पूरे इस आधुनिक काल को दो भागों में बांटना होगा। एक तो वो भाग होगा जब भारत गुलाम था या अंग्रेजों के आगमन से लेकर के, है ना, उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले का जो समय था उस काल को हम स्वतंत्रता से पूर्व की शिक्षा प्रणाली के काल के रूप में जानते हैं। क्लियर। और दूसरा जो भाग होगा वो उन्नीस सौ सैंतालीस अर्थात कि भारत की स्वतंत्रता के स्वतंत्रता से लेकर के आज तक का जो समय काल होगा उसकी हम चर्चा करेंगे। तो इन दो भागों में हमारी पूरी शिक्षा व्यवस्था, आधुनिक कालीन शिक्षा व्यवस्था की प्रणाली को हम समझने का प्रयास करेंगे दोनों पर, है ना, स्वतंत्रता से पहले के काल में और स्वतंत्रता के बाद के समय में किस किस प्रकार से और किस किस स्तर पर शिक्षा का विकास हुआ है। आइए डायरेक्टली शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे स्वतंत्रता से पूर्व की कहानी की, कि स्वतंत्रता से पहले क्या कहानी थी या क्या स्थिति थी शिक्षा की, शिक्षा व्यवस्था की। आइए दोस्तों एक कहानी देखिए यार, इतिहास है और इतिहास के साथ हमारी ये संस्कृति है, प्राचीन संस्कृति। इसको थोड़ा कहानी के रूप में आ, समझते चलेंगे तो संभवतः आपको समस्या नहीं आएगी। रटने का प्रयास कृपया करके मत कीजिएगा, बस सुनते चलिए, समझते चलिएगा, अपने आप ये कंटेंट आपको याद हो जाएगा। आप ये बर्डन बिल्कुल भी ना लें, क्योंकि अभी ये ट्वेल्थ से आए हुए बच्चे हो आप लोग, और थोड़ा सा कुछ साइंस से भी आते हैं, कुछ कॉमर्स या कुछ और अन्य फील्डों से भी आते हैं, तो डायरेक्टली आकर के ना इतिहास थोड़ा सा बर्डन टाइप का लगने लगता है, वो समझ नहीं आता है। तो है ना, ऐसा एकदम ना सोचे कि मुझे बस इसको रटना है, याद करना ही है, है ना, ऐसा मत सोचिए। बस एक बार पहले पढ़िए, आप लोग पढ़ेंगे धीरे से आपके मस्तिष्क में ये डेटा अपने आप प्रवेश कर जाएगा, बिल्कुल भी टेंशन ना ले। एक बार में अगर समझ, देखिए कोई टॉपिक ऐसा होता है जैसे समझने में दिक्कत आती है, कोई टॉपिक थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, तो उस टॉपिक के लेक्चर को दो बार देख लीजिए, हैंड टू हैंड दो बार देख लीजिए, जिससे आपकी सारी बारीकियां कंप्लीट हो जाएगी, क्लियर हो जाएगी, सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। डाउट को क्लियर कर लीजिए, बस एक बार समझ लीजिए। अगर देखिए लेक्चर जब स्टार्ट होता है और एंड होता है ना, तो लेक्चर के अंतिम रूप से जब खत्म होने वाला होता है, तब अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको पूरा टॉपिक समझ आया है, तो बिल्कुल निश्चिंत होकर के अगले टॉपिक पर आप मूव कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है, बिल्कुल याद रहेगा वो आपको हंड्रेड परसेंट याद रहेगा। बस आप मेरी ट्रिक अपनाइए। ट्रिक कौन सी है? हालांकि ट्रिक नहीं कहेंगे, सिद्धांत है, ये नियम ही है। पहले आपने लेक्चर देखा, उसके तुरंत बाद में उस pdf का रिवीजन लगाया, आपको पूरा कंटेंट हंड्रेड परसेंट याद रहेगा, कहीं से कहीं तक कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको।
ठीक है ना। और उसके बाद अपनी पुस्तक का रिवीजन लगाइए उसी टॉपिक का, क्लियर हो जाएगा पूरा टॉपिक। आइए शुरुआत करते हैं सेशन की। स्वतंत्रता से पहले की कहानी है कि अब जब, अब जब आप समझते हैं कि स्वतंत्रता से पहले अर्थात कि अंग्रेजों के आने से लेकर के स्वतंत्रता से पहले तक की पूरी कहानी है शिक्षा की, तो आप लोग स्वयं अपने मस्तिष्क में इस विचार को ला सकते हैं कि स्वतंत्रता से पहले हमारी संपूर्ण व्यवस्था अंग्रेजों के हाथों में थी, है ना। तो हमारी शिक्षा की व्यवस्था भी अंग्रेजों के हाथों में ही होगी, अंग्रेजों के हाथों में अर्थात कि ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में, क्योंकि स्वतंत्रता से पहले ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन था भारत में। तो स्वतंत्रता से पहले ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन था भारत में, इसलिए शिक्षा व्यवस्था भी ईस्ट इंडिया कंपनी ही देखा करती थी। और शिक्षा के क्षेत्र में जितना भी विकास हुआ है वो ईस्ट इंडिया कंपनी के नेतृत्व में ही हुआ है। और ईस्ट इंडिया कंपनी के जो गवर्नर जनरल रहे हैं उनके द्वारा ही शिक्षा, भारत में शिक्षा व्यवस्था को जो है सपोर्ट किया गया है। लेकिन जरूरी नहीं है कि भारत में शिक्षा व्यवस्था का प्रसार करने के लिए अंग्रेजों की नीयत, अंग्रेजों की नीयत भारतीयों के उद्धार की हो, आवश्यक नहीं है, बल्कि अधिकतम उनकी जो नीयत रही है भारत में शिक्षा का प्रसार करने की, वो नीयत रही है उनके शासनकाल को और विस्तार देने की, अर्थात भारतीयों को अंग्रेजी शिक्षा देकर के भारतीयों को अंग्रेज बनाने की उनकी नीयत रही थी। और इसी उद्देश्य से उन्होंने वो भारतीयों को जो है शिक्षा प्रदान करना चाहते थे, और कौन सी अंग्रेजी शिक्षा प्रदान करना चाहते थे, जिसका हालांकि देखिए पक्ष भी होते हैं विपक्ष भी होते हैं, प्रत्येक पक्ष प्रत्येक पक्ष के या कहें कि प्रत्येक वस्तु के प्रत्येक शब्द के पक्ष विपक्ष दोनों होते हैं। तो अंग्रेजी शिक्षा के भारतीय विद्वानों में भी, भारतीयों में से भी कुछ विद्वान अंग्रेजी शिक्षा के पक्ष में थे और कुछ विपक्ष में भी रहे हैं। तो जो पक्ष लेते थे अंग्रेजी शिक्षा के, उनका मानना अलग था। उनका मानना यह था कि हम अंग्रेजी शिक्षा को एडॉप्ट करके और भारत का कहीं ना कहीं भारत का के प्रत्येक पक्ष का हम उद्धार कर सकते हैं, विकास कर सकते हैं, भारत में बसी रूढ़ियों के कारण जो हमारी दरिद्रता है उसको समाप्त कर सकते हैं, भारत में जो जाति व्यवस्था में जो रूढ़ियां पनप रही है उसको समाप्त कर सकते हैं, है ना। वहीं इसको विरोध करने वाले, अंग्रेजी शिक्षा का विरोध करने वाले जो विद्वान थे भारतीय, जो भारतीय शिक्षा भारतीय शिक्षा की परंपरा को ही यथावत रखना चाहते थे, उनका भी पक्ष था कि हम अंग्रेजी शिक्षा को एडोप्ट ना करते हुए भारतीय परंपरा को या भारतीय शिक्षा की परंपरा को ही हम आगे बढ़ाएं, जिससे कि हमारी संस्कृति उस शिक्षा को आसानी से ग्रहण कर सके और हम हमारी संस्कृति के साथ आगे बढ़ सकें। दोनों के ही मत शिरोधार्य थे, दोनों के ही मतों में आवश्यक उद्देश्य थे समाज के विकास के लिए। तो कुल मिलाकर हम अंततः ये बोल सकते हैं कि दोनों ही प्रकार के जो विद्वान थे, दोनों ही मतों वाले जो विद्वान रहे थे, दोनों ही विद्वानों का एक अंतिम उद्देश्य एक ही था, समाज का विकास करना।
क्लियर है? भारतीय समाज का विकास करना, है ना। तो आइए इस पूरे दौर में, स्वतंत्रता तक के पूरे दौर में किस तरह से अंग्रेजी शासनकाल में शिक्षा का विकास हुआ, जरा एक नजर उस पर हम डाल लेते हैं। दोस्तों इस पूरे शासनकाल में, इस पूरे शासनकाल में यह कहें कि भारतीय शिक्षा प्रणाली को स्वतंत्रता प्राप्ति तक, स्वतंत्रता जब तक भारत को स्वतंत्रता नहीं मिल गई तब तक भारतीय शिक्षा प्रणाली ईस्ट इंडिया कंपनी से सबसे ज्यादा प्रभावित रही। क्यों रही? क्योंकि हमारी शिक्षा प्रणाली पूरी तरह से अंग्रेजों के हाथों में ही थी, ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में थी, इसीलिए हमारी शिक्षा प्रणाली आजादी से पहले ईस्ट इंडिया कंपनी से सबसे ज्यादा प्रभावित हुई थी। इसी दौरान सबसे पहले शिक्षा के क्षेत्र में प्रशासनिक स्तर पर अगर कोई प्रयास किया गया था तो वो वारेन हेस्टिंग के द्वारा किया गया था। वारेन हेस्टिंग कौन था दोस्तों? भारतीय ब्रिटिश गवर्नर जनरल, है ना। तो वारेन हेस्टिंग के द्वारा सबसे पहला ये प्रयास किया गया था कब? 1781 में। क्या प्रयास किया गया था? इसने, इन्होंने कलकत्ता में एक मदरसे की स्थापना की थी। क्या की थी? क्या था? कलकत्ता में एक मदरसे की स्थापना की थी। अर्थात ये कि कलकत्ता में मदरसे की स्थापना के साथ ही वारेन हेस्टिंग ने शिक्षा के क्षेत्र में एक कदम रख दिया था, जो कि प्रशासनिक कदम माना जाता है, है ना। प्रशासनिक कदम क्यों? क्योंकि गवर्नर, किसी ब्रिटिश कंपनी के गवर्नर के द्वारा यह कदम उठाया गया था, इस कारण से। अब जैसे ही वारेन हेस्टिंग ने यह सिलसिला चालू किया तो उसके बाद में सत्रह सौ बानवे में, 1792 में जोनाथन डंकन ने भी बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना की, जो बनारस संस्कृत कॉलेज के नाम से प्रसिद्ध है। इसके बाद में Mount Stuart Elphinstone, Mount Stuart Elphinstone ने पूना में हिंदुओं के लिए एक महाविद्यालय की स्थापना की। इसके बाद दिल्ली में फ्रेजर ने, दिल्ली में फ्रेजर ने जमींदारों के बच्चों को शिक्षा प्रदान करने के लिए, पढ़ाने के लिए या उनको फारसी सिखाने के लिए एक अलग से विद्यालय की स्थापना की। तो देखिए अलग-अलग स्तर पर अलग-अलग विद्यालयों की स्थापना ब्रिटिश काल में की जा रही थी भारत में, है ना। तो सर विलियम जोन्स ने, ध्यान दीजिएगा, सर विलियम जोन्स ने एक बड़ा कदम उठाया। सर विलियम जोन्स ने भारत की सांस्कृतिक विरासत से प्रभावित होकर के रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की। रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की किसने? सर विलियम जोन्स ने। ये वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में आपसे कई बार प्रश्न पूछा गया है कि रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी। वो जैसे ही हम सोसाइटी नाम सुनते हैं, एशियाटिक सोसाइटी ना, सोसाइटी नाम सुनते हैं, वैसे हमारे मस्तिष्क में ये लगता है किसी न किसी भारतीय ने ही की होगी, जबकि नहीं। इसकी स्थापना सर विलियम जोन्स के द्वारा रॉयल सोसाइटी की स्थापना की गई थी, है ना। और इन्हीं के प्रयासों से, इस सोसाइटी के प्रयासों से ही इस सोसाइटी ने शिक्षा के क्षेत्र में कई प्रयास किए शिक्षा को आगे बढ़ाने के लिए। और इसी सोसाइटी के प्रयासों से ही 1813 में, 1813 में ईस्ट इंडिया कंपनी का जो चार्टर आया था दोस्तों, चार्टर आया था, चार्टर मतलब समझ रहे हैं ना, ब्रिटिश संसद में चार्टर अर्थात कि भारत में शासन कैसे करना है कंपनी को, उसका नियम बनकर के आता था, उसको हम चार्टर कहते थे, है ना। तो जब ब्रिटिश संसद से कंपनी के लिए 1813 में एक चार्टर बनकर के आया कि अब आपको ये इस प्रकार से शासन चलाना है भारत में, तो उस चार्टर में भारत की शिक्षा के लिए एक लाख रुपए तय किए गए थे कि भारत की शिक्षा में एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए जाएंगे ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा, है ना। मतलब ये कि एक लाख रुपए अब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत की शिक्षा व्यवस्था में खर्च करेगी। कहां से आया था ये फरमान? इंग्लैंड की संसद से आया था। कब आया था? 1813 में। और आपने फ़र्स्ट ईयर में दोस्तों भारतीय संविधान वाली सीरीज में शायद पढ़ा भी होगा 1813 का चार्टर, जिसमें उल्लेख किया गया था कि एक लाख रुपए शिक्षा का प्रावधान जो है इसी चार्टर में किया गया था। इज इट क्लियर ना? तो किसके प्रयासों से? रॉयल एशियाटिक सोसाइटी के प्रयासों से। क्लियर है? तो इन सभी प्रयासों के फलस्वरूप ही कलकत्ता में 1817 में 1817 में हिंदी आ, हिंदू कॉलेज की स्थापना होती है। वहीं बॉम्बे में 1827 में एल्फिस्टन संस्था की स्थापना की जाती है। इस प्रकार के विभिन्न कदम शिक्षा के क्षेत्र में उठाए गए थे अंग्रेजी सरकार के नेतृत्व में। क्लियर है? इसी के साथ में दोस्तों अब ध्यान, एक बात मैं आपको थोड़ा सा इसकी भूमिका तैयार करता हूं, पहले सुनिए, है ना। तो इस प्रकार से कुछ संस्थानों की, कुछ कॉलेजों की, है ना, स्थापना होने लगी। अब भारत में एक दौर प्रारंभ हो गया, एक हवा प्रारंभ हो गई, एक हवा चलने लगी थी, किसकी? शिक्षा की हवा चलने लगी थी। अब प्रत्येक स्तर पर भारत में शिक्षा की भी बात की जा रही थी, लेकिन इससे पहले वारेन हेस्टिंग के कदम उठाने से पहले भारत में शिक्षा के क्षेत्र में कोई विशेष बातें नहीं होती थी। जो भी बातें होती थी वो स्थानीय लेवल पर होती थी, अर्थात कि भारतीयों के द्वारा स्थानीय स्तर पर की जाती थी, लेकिन केंद्रीय स्तर पर अर्थात कि सरकार के स्तर पर ये बातें नहीं होती थी। वारेन हेस्टिंग ने ये कदम उठाया, वैसे ही एक लहर चल पड़ी, शिक्षा की लहर चली भारत में, और उसी शिक्षा की लहर में एक बड़ा नाम आता है, एक बहुत बड़ा नाम आता है भारतीय शिक्षा के क्षेत्र में, लॉर्ड मेकाले का। क्या नाम आता है? लॉर्ड मेकाले का। लॉर्ड मेकाले का, हालांकि देखिए इनकी नीयत, जब मैंने आपको शुरुआत में बात की, नियत शब्द थोड़ा सा आ, सुनने में एक नकारात्मक शब्द जरूर लगता है, लेकिन इस शब्द का इस्तेमाल करना बहुत जरूरी है इस तथ्य के साथ में, इसलिए मैं जानबूझकर बार-बार ये नियत वाला शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं ताकि अर्थ के साथ भाव भी प्रकट हो सके, अर्थ के साथ भाव भी प्रकट हो सके। हिंदी साहित्य में आप अच्छे से पढ़ रहे हैं ना, भावानुवाद है ना, भाव का अनुवाद, अर्थों के साथ साथ भाव का भी अनुवाद करते चलिए। तो ये नियत वाला शब्द मैं बार बार इसीलिए इस्तेमाल कर रहा हूं, कोई नकारात्मक ना ले, लेकिन हाँ अपने भावों को इसके अंतर्गत डाले।
और मेरे भाव को समझने का प्रयास करें कि मैं बोलना क्या चाहता हूं, है ना। देखिए, लॉर्ड मैकाले ने दोस्तों, लॉर्ड मैकाले ने पूरे भारत की व्यवस्था को देखा, समझा और शिक्षा व्यवस्था को भी उन्होंने देखा लॉर्ड मैकाले ने। वो लॉर्ड मैकाले ऐसा नहीं है कोई बेवकूफ या कोई मूर्ख इंसान नहीं था, बहुत विद्वान इंसान था, बहुत विद्वान इंसान था। और विद्वानता, उनकी जो विद्वानता थी ना, उसका पूरा प्रयोग किया उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को और लंबे समय तक स्थापित करने के लिए भारत में। और उन्होंने बहुत बड़ा प्लान बनाया शिक्षा के क्षेत्र में, एक ऐसा प्लान बनाया, एक ऐसा प्लान बनाया कि उनका एक मतलब उनके प्लान का जो पूरा दायरा था ना, उनका प्लान तो एक ऐसा था कि वो चाहते थे कि पूरा भारत ही अंग्रेज बन जाए, पूरा भारत ही अंग्रेज बन जाए। वो कैसे अंग्रेज बनेगा, ये उन्होंने इंग्लैंड में गए और इंग्लैंड की संसद में अपना स्टेटमेंट देकर के बताया। इससे पहले कोई ये बात नहीं रख पाया था, किसी की सोच भी यहां तक नहीं गई थी। मैकाले ने, लॉर्ड मैकाले ने ब्रिटेन की संसद में एक इतना बड़ा स्टेटमेंट दिया और एक ऐसा स्टेटमेंट दिया जिससे वहां की संसद को यकीन दिलाया कि हम प्रत्येक भारतीय को अंग्रेज बना सकते हैं, और अगर प्रत्येक भारतीय अंग्रेज बन गया तो वहां पर हमें शासन करने में कभी भी कोई समस्या नहीं आएगी, अर्थात कि हमेशा के लिए भारत इंग्लैंड का एक हिस्सा बन जाएगा। इस प्रकार की नीति लेकर के आया। पढ़ने में देखने में सामान्य, लेकिन बहुत बृहद अर्थ इसका निकलता, बहुत बड़ा प्रभाव इसका पड़ता। उन्होंने क्या स्टेटमेंट दिया था, उस स्टेटमेंट से ही आप लोगों को समझ आ जाएगा कि क्या स्टेटमेंट में था, उन्होंने क्या कहा। देखिए, वो संसद में गए, संसद में उन्होंने स्टेटमेंट दिया कि मैं भारत के कोने कोने में घूमा हूं। क्या कहा, ध्यान से सुनना, कि मैं भारत के कोने कोने में घूमा हूं। एक सेकेंड दोस्तों, कैमरा फिर से हमेशा की तरह लास्ट आज पता नहीं क्यों परेशान कर रहा है यार, फिर से परेशान कर रहा है कैमरा। क्या करें, कैमरा ऑफ कर दे। सेशन को वापस बंद करने से बेहतर है कि कैमरे को हटा दिया जाना चाहिए। सेशन को अगर ऑफ करेंगे तो फिर से शुरुआत करनी पड़ेगी यार, और बहुत आगे बढ़ चुके हैं हम लोग, काफ़ी बढ़ चुके हैं, अठारह मिनट हो चुके हैं सेशन को लिए हुए। चलिए कैमरा ही ऑफ कर देते हैं, है ना, कैमरा ऑफ कर देते हैं, बिना कैमरे के स्टडी करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। प्लीज़ यार माइंड मत करना, थोड़ा कैमरा पता नहीं क्यों आज से ही है, आज आ, कल इवनिंग में भी हल्की हैंग हुआ था ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप आ, बात पर, आवाज पर फोकस करना है ना, कंटेंट पर फोकस कीजिएगा। देखिए, तो मैकाले ने संसद में जाकर के एक स्टेटमेंट दिया। उसने कहा कि मैं भारत के कोने कोने में घूमा हूं और मैंने एक भी ऐसा व्यक्ति नहीं देखा भारत में जो भिखारी हो और जो चोर हो।
इतनी समृद्धि मैंने इस देश में देखी, इतने उच्च नैतिक मूल्य, इतने गौरवशाली लोग कि मैं नहीं सोचता कि कभी भी हम इस देश को पराजित कर पाए। क्या कहा, ध्यान दीजिएगा। मैकाले ने कहा कि मैं इस देश के कोने-कोने में घूमा हूं और इस देश के कोने-कोने में घूम करके जो मेरी जानकारी मैंने जुटाई है उसमें मैंने देखा कि भारत में कोई भिखारी, कोई गरीब, कोई चोर, मतलब कोई भिखारी, कोई चोर व्यक्ति मुझे नजर नहीं आया। गरीब नहीं, भिखारी और चोर मुझे नजर नहीं आया। वो सांस्कृतिक रूप से इतने समृद्ध है, है ना, कि इतनी समृद्धि मैंने इस दुनिया में और कहीं नहीं देखी। उनके नैतिक मूल्य, उनके गौरवशाली, है ना, नैतिक मूल्य, उनके गौरवशाली, इतने गौरवशाली संस्कृति मैंने इस पूरी दुनिया में कहीं नहीं देखी। और इतनी गौरवशाली संस्कृति के होते हम उनको पराजित नहीं कर सकते, मतलब हम उन पर हमेशा के लिए शासन नहीं कर पाएंगे जब तक कि, क्या कहा आगे देखिए, कि जब तक कि इस राष्ट्र की मजबूत रीढ़, ध्यान दीजिएगा, जब तक कि इस राष्ट्र की मजबूत रीढ़ जो कि इसकी आध्यात्मिक एवं सांस्कृतिक विरासत है, हमें जो विरासत में हमें आध्यात्म मिला है, जो संस्कृति मिली है, उससे मैकाले डरा हुआ था, घबराया हुआ था कि इस आध्यात्मिक और सांस्कृतिक विरासत की ताकत से भारतीय हमें कभी भी हमारी जड़ों को उखाड़ करके फेंक सकते हैं। जब तक हम भारतीयों को आध्यात्मिक और सांस्कृतिक रूप से पंगु नहीं बना देंगे, लंगड़ा नहीं कर देंगे, तब तक हम उन पर अधिकार नहीं कर पाएंगे। उसके विचारों पर ध्यान दीजिएगा, है ना। इसलिए उसने आगे कहा कि इसीलिए, इसीलिए मेरी ये सलाह है कि इसकी पुरातन और प्राचीन शिक्षा पद्धति, इसकी संस्कृति को प्रतिस्थापित किया जाए। क्या कहा उसने, मैकाले ने क्या कहा कि इसकी जो पुरातन और प्राचीन शिक्षा पद्धति है, जो हमारी प्राचीन शिक्षा पद्धति चली आ रही थी, वैदिक कालीन से ही जो शिक्षा पद्धति चली आ रही थी, उसको, हमारी संस्कृति को उसने अंग्रेजी में प्रतिस्थापित करने की बात कही। मैकाले ने कहा संसद में कि जब तक हम इनकी संस्कृति को और इनकी प्राचीन जो शिक्षा पद्धति है उसको बदल नहीं देते, तब तक हम भारत पर लंबे समय तक अधिकार नहीं कर पाएंगे, लंबे समय तक अधिकार नहीं कर पाएंगे। इसलिए जरूरी है कि अंग्रेजी शिक्षा से हम भारतीयों की पुरानी या प्राचीन शिक्षा पद्धति को बदल दें। ऐसा इसलिए कि भारतीय सोचते हैं कि वो सब जो विदेशी है और अंग्रेजी अच्छे और महान है, बजाय उनके अपने भाषा संस्कृति के।
मैकाले ने बिल्कुल करेक्ट कहा। क्या कहा मैकाले ने? कि ऐसा इसलिए, और हम कर भी सकते हैं, हम उनकी संस्कृति को समाप्त करके अंग्रेजी को स्थापित कर सकते। क्यों? क्योंकि प्रत्येक भारतीय ये सोचता है कि जो अंग्रेज है, जो विदेशी है ना, वो महान है, हमसे बहुत महान है प्रत्येक स्तर में। और हालांकि ये बात तो आज भी बनी हुई है, यथावत बनी हुई है। आज भी हम लोगों की सोच क्या है, अगर हम वास्तविक रूप से सोच के देखें तो आज हम अपनी संस्कृति की कोई इज्जत नहीं करते। आज अगर हमें बाजार में कोई धोती कुर्ता पहनते हुए कोई व्यक्ति मिल जाए ना, तो हम उसे इस नजर से देखते हैं जैसे कोई वो बहुत बड़ा लुटेरा हो। समझिएगा ध्यान को, हकीकत में हमारी मानसिकता यही तो है आज, है ना। तो हम अपनी संस्कृति को पहचानने की अपेक्षा आज भी हम पाश्चात्य संस्कृति को ही बढ़ावा दे रहे हैं। मैकाले ने बिल्कुल सत्य कहा था कि हम अपनी संस्कृति का कभी आत्मसम्मान सम्मान नहीं करते, आत्म हमारे अपनी संस्कृति का संस्कृति को महान मानते ही नहीं है, बल्कि अंग्रेजी संस्कृति को महान मानते हैं। इसीलिए उनका वेश, उनकी वेशभूषा, उनका खान पान, उनके रहने का तरीका, सब कुछ तो वेस्टर्न अपना चुके हैं हम, है ना। वेस्टर्न, है ना, समझिएगा, ज्यादा अपमानजनक शब्दों का प्रयोग नहीं कर सकता मैं, कहने को तो मेरे पास बहुत सारे शब्द हैं लेकिन नहीं, अच्छा नहीं रहेगा, है ना। तो उसने बिल्कुल सही कहा था कि प्रत्येक भारतीय ये सोचता है कि जो विदेशी है या जो अंग्रेजी है वो महान है उनकी संस्कृति के बजाय, उनकी संस्कृति से वो महान है। वे अपना आत्मसम्मान अपनी मातृ संस्कृति को खो देंगे अगर, और वे वो बन जाएंगे जो हम उन्हें बनाना चाहते हैं। अंग्रेजी शिक्षा देकर के जो हम उसे अंग्रेज बनाना चाहते हैं ना, वो बन जाएंगे। एक पूर्ण गुलाम राष्ट्र, एक पूर्ण गुलाम राष्ट्र मतलब एक हमेशा के लिए गुलाम राष्ट्र भारत बन सकता है। आवश्यकता है भारत में अंग्रेजी शिक्षा को बहुत अच्छे लेवल से, बहुत अच्छे तरीके से प्रतिस्थापित करने की। ये स्टेटमेंट लॉर्ड मैकाले ने 2 फरवरी 1835 को दिया था। कहां पर? ब्रिटिश की पार्लियामेंट में, मतलब ब्रिटिश की संसद में। क्लियर है यहां तक का? ठीक है ना दोस्तों। मैकाले के इसी स्टेटमेंट से पूरी संसद के मुंह में पानी आ गया था कि यार हमेशा के लिए एक बड़ा गुलाम राष्ट्र मिल रहा है, कल से ना कोई तो क्रांति होगी, ना कोई आंदोलन होंगे, ना कोई विरोध करेगा। क्यों? क्योंकि भारत का प्रत्येक व्यक्ति अंग्रेज बन चुका होगा, है ना। इसी प्रयास को आगे बढ़ाते हुए लॉर्ड मैकाले के इस स्टेटमेंट के कारण प्रभावित होकर के ही संसद ने एक, एक जो है एक समिति गठित की। ये समझ लीजिए, चार्ल्स वुड की अध्यक्षता में 19 जुलाई अठारह को भारत के लिए एक शिक्षा नीति की घोषणा कर दी। समझ रहे किसने की थी? संसद की पार्लियामेंट ने भारत के लिए एक नई शिक्षा नीति की घोषणा कर दी। एक नई शिक्षा नीति लागू की जाएगी भारत में। कब की थी घोषणा ये? 19 जुलाई अठारह को, है ना। और इसी घोषणा को वुड का घोषणा पत्र कहा जाता है। क्यों कहा जाता है वुड का घोषणा पत्र? क्योंकि चार्ल्स वुड इसका अध्यक्ष था। इस शिक्षा नीति आयोग की जो घोषणा की थी इन्होंने, इसका अध्यक्ष था।
इसे भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा, मैग्ना कार्टा मतलब कि भारत में शिक्षा का प्रारंभ और बहुत अच्छे से तीव्र गति से विकास, है ना, इसी समय में हुआ, इसके साथ ही हुआ था। समझ आ रहा है ना? तो इसी के साथ में दोस्तों फिर क्या होता है कि अठारह सौ सत्तावन में कलकत्ता, बंबई और मद्रास में विश्वविद्यालयों की स्थापना होती है। लेकिन है ना, कई विश्वविद्यालयों की स्थापना होने लगती है जो कि पूरी तरह से अंग्रेजी शिक्षा पर आधारित थे, अंग्रेजी शिक्षा पर आधारित थे। अब ये तो आप समझ ही चुके हैं कि अंग्रेजी शिक्षा क्यों देना चाहते थे वो, है ना, ताकि हमारी भारतीय जो प्राचीन जो शिक्षा पद्धति है थी, चल रही थी, वो समाप्त हो जाए, वो अंग्रेजी में कन्वर्ट हो जाए। लेकिन इसी समय में क्या हुआ, अठारह सौ सत्तावन में ही, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आप सभी को याद है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो जाती है, है ना, जिसमें बहुत ज्यादा प्रभावित हो जाता है ब्रिटिश सरकार, बहुत मतलब उस ब्रिटिश सरकार की जड़ें हिल जाती है अठारह सौ सत्तावन क्रांति में। तो इसके उथल पुथल का समय आ जाता है, इस कारण से शिक्षा का जो विकास चल रहा था वो कुछ समय के लिए रुक सा जाता है, अवरुद्ध हो जाता है। इसके बाद में फिर लॉर्ड रिपन के प्रयासों से अठारह सौ बयासी में, देखिए दोस्तों यहां पर ध्यान दीजिएगा कि ये अठारह सौ सत्तावन क्रांति के बाद में शिक्षा का अब विकास जो है थोड़ी देर कुछ समय के लिए रुक जाता है, है ना। और अठारह सौ सत्तावन के बाद में भारत का शासन, भारत की शासन व्यवस्था को ब्रिटेन की सरकार ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से लेकर के वो स्वयं अपने हाथों में ले लेती है, ब्रिटेन की सरकार, है ना, ब्रिटेन की संसद। तो भारत की शासन व्यवस्था जो पहले कंपनी यहां रहकर चला रही थी, अब कंपनी स्वयं ना चलाते हुए कौन चलाएगा अब उसको, ब्रिटेन की संसद चला रही थी। मतलब, मतलब ये कि ब्रिटेन, भारत में जो शासन व्यवस्था चल रही थी उसका प्रत्येक कानून का निर्माण, उसके प्रत्येक कानून का निर्माण कहाँ हो रहा था, ब्रिटेन की संसद में हो रहा था, है ना। वहां कानून बनते थे, यहाँ कंपनी ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया जाता था, ईस्ट इंडिया कंपनी उन नियमों के अनुसार भारत में शासन व्यवस्था संचालित करती थी। इसके बाद में लॉर्ड रिपन के प्रयासों से अठारह सौ बयासी में भारतीय शिक्षा आयोग बनाया गया और इस शिक्षा आयोग का अध्यक्ष था हंटर, कौन, विलियम हंटर, है ना। और इसीलिए इस आयोग को हंटर आयोग के नाम से भी आज हम जानते हैं। प्रतियोगी परीक्षा वाले स्टूडेंट बहुत अच्छे से समझते, इसको जानते हैं। हंटर आयोग आपने जरूर पढ़ा होगा, ठीक है ना। फिर महात्मा गांधी ने ऐसी शिक्षा, महात्मा गांधी ने देखा और समझा भी, अंग्रेजी शिक्षा व्यवस्था को बहुत अच्छे से समझा और वो इनकी मंशा को भाप गए थे। बहुत दूरदृष्टा थे महात्मा गांधी जी, इनकी दृष्टि का वाकई में कोई जवाब नहीं, बहुत दूर तक ही सोच लेते थे, बहुत दूर तक, जिसको आम व्यक्ति सोच भी नहीं सकता, है ना। बहुत मतलब कि इनकी सोच वाकई में बहुत ही तीव्र थी, बहुत आगे तक का सोचते थे। इन्होंने अंग्रेजी शिक्षा पर जो जोर दिया जा रहा था अंग्रेजों के द्वारा, उसकी मंशा को भाप लिया। भाप करके गांधी जी ने जीवन यापन का साधन बनने वाली शिक्षा पर जोर दिया।
क्या कहा गांधी जी ने? गांधी जी ने कहा कि भारत में शिक्षा व्यवस्था ऐसी हो जो जीवन यापन करने में सहायता कर सके व्यक्ति की, मतलब एक व्यापारिक शिक्षा होनी चाहिए। इसे ध्यान में रख करके 1937 में जाकिर हुसैन की अध्यक्षता में बुनियादी शिक्षा की योजना, जिसे बरदा शिक्षा योजना के नाम से भी जाना जाता है, इसकी योजना प्रस्तुत की उन्होंने। और इसका उद्देश्य क्या था? इस बरदा शिक्षा योजना का उद्देश्य क्या था? जिसमें 7 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए। और इसके अंतर्गत ही किसके रोजगार के साथ चरित्र निर्माण भी होना चाहिए, बच्चे का चरित्र निर्माण भी होना चाहिए और आत्मनिर्भर भी बने। क्लियर है, है ना? तो इस प्रकार से शिक्षा प्रणाली दोस्तों स्वतंत्रता से पहले इस प्रकार से चलती रही, इस प्रकार से निरंतर रही। आगे की बात करें, स्वतंत्रता के बाद की बात करें, स्वतंत्रता के पश्चात शिक्षा प्रणाली क्या रही? तो स्वतंत्रता देखिए, अब उन्नीस पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस का समय आया, देश आजाद हुआ। देश आजाद होने के बाद में अब देश के सामने कई प्रकार की चुनौतियां सामने खड़ी हुई थी। उन चुनौतियों में चुनौतियां किस प्रकार की कि अब प्रत्येक चीज को हमें जीरो से स्टार्ट करना था, जीरो से शुरू करना था, है ना। तो अब उस शुरुआत के दौर में, शुरुआत में क्या होता है कि अब उन चुनौतियों में से एक चुनौती जो है दोस्तों शिक्षा की भी थी कि शिक्षा प्रणाली को अब हमें व्यवस्थित करना था, क्योंकि पूरी तहस नहस कर रखी थी अंग्रेजों ने शिक्षा, क्योंकि वो अंग्रेजी माध्यम में ले, शिक्षा लेकर के आए थे और वो उनका प्रयास था पूरी तरह से कि प्रत्येक भारतीय को अंग्रेज बनाया जाए। तो शिक्षा प्रणाली पर भी ध्यान देना बहुत आवश्यक था। तो भारत में स्वतंत्रता के बाद कई नए विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई, जिनमें पंजाब विश्वविद्यालय शामिल है, बड़ौदा विश्वविद्यालय, गुवाहाटी, कश्मीर, बिहार, रुड़की, ये सब विश्वविद्यालय शामिल थे। स्वतंत्र भारत में शिक्षा प्रणाली को मजबूती, मजबूत करने के लिए, मजबूती प्रदान करने के लिए या विश्वविद्यालयों को समय समय पर दिशा निर्देश देने के लिए एक विश्वविद्यालय आयोग की भी स्थापना की गई, है ना। एक विश्वविद्यालय आयोग की भी स्थापना की गई, जिसके अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण, सर्वपल्ली राधाकृष्ण। और इसी कारण से इस आयोग को राधाकृष्ण आयोग के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान दीजिएगा, ये स्वतंत्र होने के बाद की घटना है, है ना, स्वतंत्र होने की बाद की घटना है। विश्वविद्यालय बनाए और विश्वविद्यालयों को हैंडल करने के लिए, उनको दिशा निर्देश देने के लिए एक आयोग बनाया डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण के नेतृत्व में। क्लियर। इसके बाद में ताराचंद समिति बनाई गई थी दोस्तों, लगभग जब देश आजाद हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस के समय में एक ताराचंद समिति गठित की थी, है ना। तो इसको भी काम दिया था कि शिक्षा के क्षेत्र में भैया बताइए क्या आ, सोचते हैं आप लोग, है ना, थोड़ा रिसर्च कीजिए समाज की, भारत की, और फिर बताइए कि क्या करना चाहिए आगे। तो ताराचंद समिति ने भी जो है अपनी 1948 तक अपनी सिफारिश पेश कर दी।
उसके बाद में उन्नीस सौ बावन में इस ताराचंद समिति की सिफारिश के बाद ही, यह सिफारिश पर ही अमल करते हुए उन्नीस सौ बावन में डॉक्टर लक्ष्मण डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर, ये दक्षिण भारत के थे, दक्षिण भारत के डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर की अध्यक्षता में माध्यमिक शिक्षा आयोग की स्थापना की गई। माध्यमिक शिक्षा आयोग की, ध्यान दीजिएगा, माध्यमिक शिक्षा की बात कर रहे हैं ना, माध्यमिक शिक्षा आयोग की स्थापना की गई। वहीं उन्नीस में डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी की अध्यक्षता में राष्ट्रीय शिक्षा आयोग की बात की, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग की, जो पूरे राष्ट्र की शिक्षा पर फोकस करेंगे, ठीक है ना। तो हालांकि चूंकि उन्नीस सौ इक्यावन से भारत में पंचवर्षीय योजनाओं की शुरुआत हो चुकी थी, उन्नीस सौ इक्यावन से आप सभी को याद है पंचवर्षीय योजनाएं लागू कर दी गई थी हमारे प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में, है ना। तो भारतीय शिक्षा, तो अब देखिए ये और ये, इन योजनाओं से भारत थोड़ा सा अपने विकास क्रम में आगे बढ़ने भी लगा था, तो इसी कारण से शिक्षा पर भी विशेष ध्यान दिया गया। और इसी के साथ में भारतीय शिक्षा प्रणाली को सुदृढ़ करने और उसमें नवाचार लाने के लिए और उसको विश्व स्तर की शिक्षा बनाने के लिए कई व्यवस्थाओं, कई व्यवस्थाएं की गई, है ना, कई कार्य किए गए, विभिन्न शैक्षणिक निकायों की स्थापना की गई, जैसे कि 1945 में अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद बनाई गई, 1956 में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग बनाया, 1961 में राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद बनाई गई, उन्नीस सौ पंचानवे में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद का निर्माण किया गया। तो ये सब परिषदें या अनु आयोग क्यों बनाए गए थे? ताकि भारत में जो चल रही शिक्षा है या शिक्षा व्यवस्था है उसको विश्व स्तर की बना सके, हम उसमें नवाचार ला सके। ठीक है दोस्तों, साथ ही समय समय पर आवश्यकता के अनुसार शिक्षा की नीतियां आती रही। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 आई, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 आती है, फिर राष्ट्रीय शिक्षा नीति की कार्य योजना उन्नीस सौ बानवे आती है। साथ ही राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968 में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2016 की कार्य योजना आती है, ठीक है ना, उन्नीस सौ बानवे निर्धारित की जाती है। इसके साथ ही वर्तमान में वर्तमान में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 आ जाती है। इस प्रकार से हमारा एक पूरा क्रम रहा है भारतीय शिक्षा नीतियों का। इस तरह से दोस्तों स्वतंत्रता के बाद में भारतीय शिक्षा प्रणाली पर इस प्रकार से जोर दिया गया और आज वर्तमान में है आप 2000 शिक्षा 2020 की शिक्षा नीति को आप अध्ययन कर रहे हैं। क्लियर हुआ यहां तक का? तो अब देख लेते हैं अंतिम रूप से कि किन विद्वानों का भारतीय शिक्षा प्रणाली पर क्या कहना है। तो भारतीय शिक्षा का हमेशा से एक मूल मंत्र रहा है, हे ईश्वर, मैं संस्कृत में लिखा हुआ था, चूंकि यहाँ पर वो मैंने हटा दिया है, है ना, उसका कोई अर्थ यहाँ पर, मतलब अर्थ तो बहुत बड़ा निकलता है लेकिन उसकी आवश्यकता वास्तविक रूप से नहीं थी। अगर मैं उसको रख देता यहाँ पर तो आप लोग जो है ना इसको फोकस नहीं करते, आप उसको इग्नोर करके आगे बढ़ते, क्योंकि उसको रटना पड़ता आप लोगों को इसलिए, है ना। तो इसका मूल मंत्र क्या रहा है भारतीय शिक्षा प्रणाली का कि हे ईश्वर, हम शिष्य और आचार्य दोनों एक दूसरे की रक्षा करें।
आप टीचर हो रहा, टीचर और स्टूडेंट एक दूसरे की हम रक्षा करें, हम दोनों साथ साथ ज्ञान का अर्जन करें, दोनों एक साथ ज्ञान प्राप्त करें। ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्टूडेंटों को ही ज्ञान प्राप्त करना होता है दोस्तों, टीचर को भी पढ़ना होता है, टीचर को भी नित्य प्रतिदिन जो है अपना अध्ययन जारी रखना पड़ता है, अन्यथा वो टीचिंग नहीं, टीच नहीं कर पाएगा, अध्यापक जो है पढ़ा नहीं पाएगा, है ना। आगे कि हम दोनों का तेज साथ साथ बढ़े, हम दोनों कभी भी एक दूसरे के प्रति द्वेष ना रखें। ये हमारा प्रारंभ से मूल मंत्र रहा है। इसी को लेकर दोस्तों फ्रांसिस बेकन के कथन है। फ्रांसिस बेकन का कथन था ज्ञान की शक्ति, और इस ज्ञान की शक्ति में एक बात परिलक्षित होती है कि ज्ञान अपना मार्ग स्वयं बना लेता है, है ना। ज्ञान की शक्ति वाले इस कथन में स्पष्ट होती है एक बात कि ज्ञान अपना मार्ग स्वयं बना लेता है। इसलिए कभी भी पढ़ते वक्त ये मत सोचिए कि हमें exam में पास हम होंगे या नहीं होंगे, क्या होगा क्या नहीं होगा। ज्ञान लीजिए, ज्ञान होगा तो ज्ञान अपना मार्ग स्वयं ढूंढ लेगा, आपको मेहनत करने की आवश्यकता नहीं। इसलिए ज्ञान और विकास ये हमेशा एक दूसरे के पूरक रहे हैं। प्राचीन वेदों के अध्ययन से लेकर के आधुनिक समय तक भारतीय शिक्षा प्रणाली ने कई आयाम तय किए हैं। इस शिक्षा प्रणाली को सुदृढ़, संयमित और अद्वितीय बनाने में सबसे बड़ा योगदान जो है भारत की सांस्कृतिक विविधता का है, सांस्कृतिक विविधता का है। जर्मन दर्शक मैक्स मूलर ने एक बहुत अच्छा कथन कहा और उन्होंने कहा कि यदि मुझे विश्व, समग्र विश्व पर यह जानने के लिए दृष्टि डालनी पड़े कि वह कौन सा देश है जिसे प्रकृति ने अपनी संपूर्ण संपदा, संपूर्ण शक्ति, संपूर्ण सुंदरता प्रदान कर दी हो, और कुछ अंशों में हम कह सकें कि पृथ्वी पर वो स्वर्ग है, तो मैं भारत की ओर इंगित करूंगा। रोटो इस चीज का संकेत करते हैं कि ये इनके ये शब्द और भी आगे तक बहुत ज्यादा है, जो मैंने यहाँ पर नहीं रखे, पुस्तक में आपको देखने को मिल जाएंगे। इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करके यहाँ पर मूलर साहब ने भारतीय शिक्षा प्रणाली को बहुत ज्यादा महत्व प्रदान किया है। भारत की भाषाई विविधता ने यहाँ की शिक्षा प्रणाली को वैचारिक एकरूपता और सांस्कृतिक विविधता ने रचनात्मक चिंतन के लिए प्रेरित किया है। ऐसे में विकास के लंबे दौर से गुजरते गुजरते भारतीय शिक्षा प्रणाली ने पूरी दुनिया में छाप छोड़ी है। ज्ञान में तो हम तब भी विश्वगुरु थे और आज भी विश्वगुरु हैं। हमें केवल अपनी जड़ों को खोजने और प्राचीन ज्ञान परंपराओं के निहितार्थ को पहचानने की जरूरत है। अंतिम रूप से हमें अपनी संस्कृति को पहचानने की आवश्यकता है आज भी।
वैसे अमेरिकन दार्शनिक और इतिहासकार हेनरी डेविड थोरी भी मानते हैं कि मैं कि सुबह में कि सुबह में मॉर्निंग टाइम में मैं अपनी बुद्धि को भगवत गीता के अद्भुत दर्शन से स्नान कराता हूं। क्या कहा अमेरिकी इतिहासकार ने, डेविड थ्योरी ने क्या लिखा है कि सुबह सुबह जैसे ही मैं उठता हूं तो उठते ही मैं अपनी बुद्धि को भगवत गीता के अद्भुत दर्शन से स्नान कराता हूं। मतलब क्या हुआ कि उठते ही मैं गीता का पाठ करता हूं, जिसकी तुलना में हमारी आधुनिक दुनिया, जिसकी तुलना में गीता के ज्ञान की तुलना में हमारी आज की आधुनिक दुनिया और इसका साहित्य जो है, दुनिया का साहित्य क्षीण है, तुच्छ है। तो ये दुनिया के अन्य विद्वानों के विचार रहे हैं भारतीय संस्कृति को लेकर। जिस संस्कृति को हम नहीं पहचानते, जिस संस्कृति को हम मान्यता नहीं देते, उसे विश्व के बड़े-बड़े विद्वान मान्यता देते। आइए दोस्तों आगे हम बात करेंगे अगले टॉपिक में। भारतीय शिक्षा प्रणाली एक्चुअल में समाप्त हो चुकी है, उसको एडिट नहीं किया गया है, इसको थोड़ा देखना पड़ेगा। पीपीटी जो बना रहे हैं उसको थोड़ा सा आज कान पकड़ना पड़ेगा। <laughs> अगला टॉपिक एक्चुअल में अगला टॉपिक होगा हमारा भारतीय शौर्य की परंपरा का, है ना। तो अगले मतलब कि कल के सेशन में हम बात करेंगे भारतीय शौर्य की परंपरा पर। मिलेंगे अगले सेशन में दोस्तों। जो दोस्तों हमारे साथ कंटिन्यू बढ़ना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहां पर व्हाट्सअप और टेलीग्राम की लिंक दे दी गई है। व्हाट्सअप पर अपनी क्लास के अनुसार ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए और टेलीग्राम का एक ही ग्रुप उसको ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि आपकी स्टडी निरंतर रूप से और इसी प्रकार से चलती रहे। मिलेंगे, मिलेंगे अगले सेशन दोस्तों, तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू. मिलेंगे कल के सेशन में। बहुत।